Hello everyone, welcome back to Rankers JEE. कैसे हैं सभी लोग? I hope आपका काउंसलिंग बहुत अच्छे से चल रहा होगा। और डेफिनेटली जो Mock Allocation 2 आज अलॉट हुआ है बच्चों को, उसमें से कई ऐसे बच्चे होंगे यार जिनको वहाँ पे नो Seat Allotted दिख रहा होगा। अब यहाँ पे यार सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है तो क्या कि मुझे अपने प्रेफरेंसेस को चेंज करना चाहिए, या फिर कई बच्चों के मन में ये डाउट आता है भैया मैंने जैसे 400-500 ऐसे चॉइसेस भर दिए, क्या उसके वजह से मुझे दिक्कत आ रही है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जो मॉक सीट एलोकेशन होता है यार बेसिकली वो इस चीज़ पे कम्प्लीटली रियलाई करता है कि जितने बच्चों ने अपना मॉक ऐसा एलोकेशन किया है, जैसे अपने चॉइस की फिलिंग की हुई है, उस चॉइस फिलिंग के हिसाब से जो नंबर ऑफ सीट्स हैं उन्हें मैप करता है। और अगर आपके रैंक से पहले ही वो सारी सीट ऑक्यूपाइड हो जाती तो आपके यहाँ पे नो Seat Allotted दिखता है। अब मान लो जैसे मैं कोई एक बच्चा हूँ और मैंने गलती से बीच में केमिकल ब्रांच भर दिया और मेरा रैंक अच्छा है, है ना, और मुझे ये केमिकल ब्रांच नहीं चाहिए और अलॉट हो गया मुझे, तो मैं क्या करूँगा भाई कि इसको यहाँ से हटा दूंगा और मैं यहाँ पे कोई अच्छा प्रेफरेंस रख दूंगा। तो इस तरीके से जो मॉक 2 वाला एलोकेशन है वहाँ पे हमें फाइनल एकदम कंक्लूजन नहीं देखने को मिलेगा कि नहीं मुझे सेम कॉलेज अलॉट होने जा रहा है, एकदम ट्रू डेटा नहीं आपको मिलेगा। लेकिन ये जरूर कह सकते हैं जो आपका नो Seat Allotted वाला है ये 50 टू 60% सही होगा अगर आपका रैंक 1-2 हजार के डिफरेंस में होगा। जो लास्ट सीट पे रैंक अलॉट होने वाली है अगर 1-2 हजार पे ही आपका मान लो कोई डिफरेंस है रैंक का, तब आपको अलॉट होगा। अदरवाइज बहुत ज़्यादा रैंक डिफरेंस है तो आपको फाइनल काउंसलिंग में भी ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल कहने का मतलब है कि जो मॉक सीट एलोकेशन अगर सपोज आपको कोई एक्स एन आई टी मिला हुआ है तो ज़रूरी नहीं कि आपको same X N I T final result के दिन मिले, जो कि यहाँ पे है राउंड 1 का जून 30 को। तो अभी भी कई बच्चों के पास समय है कि अपने चॉइसेस को बदल सकते हैं, फिर उसके बाद वो लॉक कर सकते हैं। अगर आपको कोई सीट नहीं मिली है तो डेफिनेटली आप लोअर ब्रांचेज जो आपने नहीं ऐड किए हैं, जैसे मैं मान लो कि मैं कोई बच्चा हूँ और मैंने सारे एन आई टीज़ के सारे ब्रांचेज भरे लेकिन मैंने जी एफ टी आईज के नहीं भरे, ट्रिपल आई टीज़ के नहीं भरे, तो आपको वो चीज़ें भी ऐड कर देनी चाहिए बिलो आपका। जैसे 100 भरा है, 100 के नीचे जो चीज़ें बची आप उन्हें ऐड कर दो, तो शायद आपको 2 के बाद भी चीज़ें मिल जाए। तो ये आपको बहुत ध्यान रखना है। और आप अपना जो चॉइस अगर उसे लॉक नहीं करते हो तो ऑटो लॉक हो जाता है। ये कल के दिन पे 5 बजे तक का समय आपके पास कल तक का। तो मेरा यही मानना है भाई कि अगर आपका रैंक बहुत ज़्यादा ख़राब है तो ये जो seat allocation no seat allotted है ये राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3, 5 तक इवन देखने को मिल सकता है। शायद 6 में आपको कुछ मिल जाए, या अगर वहाँ भी आपको नहीं मिलता है डेफिनेटली आपको सी एस ए बी के राउंड में जाना चाहिए, वहाँ पे 1 और 2 में शायद कुछ मिल जाए।
तो बहुत ज़्यादा यार टेंशन में नहीं आना है कि नो Seat Allotted है। हाँ, लेकिन अगर आपकी रैंक अच्छी है और आपने कोई गलती की हुई है तो डेफिनेटली आप अपना प्रेफरेंस और चॉइस फिलिंग ऑर्डर को चेंज करो। जिन बच्चों का रैंक थोड़ा अच्छा है, जैसे जनरल कैटेगरी की बात करें, मान लो अस्सी हज़ार, नब्बे हज़ार, एक लाख है, तो जी एफ टी आईज़ के भी ब्रांचेज को भर दें भाई, something is better than nothing, शायद एक बैकअप ऑप्शन आपको मिल जाए। तो आपको क्या अलॉट हुआ है आपके Mock Allocation में, एक बार कमेंट में जरूर बताओ। और कोई भी डाउट है आपको तो एक बार कमेंट में बता देना, जिस पे मैं वीडियो बना दूंगा। Thank you very much.